तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए बहुत बड़ी और बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती से संबंधित। ये लो अब नया आदेश, इन वर्ग के अतिथि शिक्षकों की नौकरी फिर से खतरे में आ चुकी है। क्या नया आदेश डीपीआई के द्वारा जारी किया गया है, वो सारी जानकारी आपको देने वाले हैं। और कौन से वर्ग के ऐसे शिक्षक हैं जो इस आदेश से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले हैं, वो भी हम आपको बताने वाले हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मध्य प्रदेश में होने वाली सभी भर्ती परीक्षाएं एवं सभी अपडेट आप, आप तक सही समय पर पहुंच सके। तो आइए देखते हैं आदेश में क्या यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए, अगर हम आदेश की बात करें तो ये आदेश आपका 12/9/2024 को जारी किया गया है। भाई ये 2024 ही है, परेशान मत होना, ठीक है। 12/9/2024 को इंदौर के द्वारा जारी किया गया है। देखिए, लोक शिक्षण संचालनालय इंदौर संभाग के द्वारा यह जारी किया गया है और ये धीरे-धीरे सभी संभागों में भेजा जाएगा। देखिए, प्रति क्या है, जिला शिक्षा अधिकारी जिला इंदौर, धार, खरगोन, खंडवा और बुरहानपुर के लिए भेजा गया है, लेकिन जल्द ही जितने भी आपके संभाग है उन सब के पास में ये भेजा जाएगा। यहाँ पर विषय है प्राथमिक शिक्षक से माध्यमिक शिक्षक के पद पर उच्च पद प्रभार की कार्रवाई हेतु बाबत और इसकी द्वितीय काउंसलिंग यानी कि दूसरी काउंसलिंग शुरू की जा रही है। पहली काउंसलिंग ऑलरेडी हो चुकी है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के मुद्दा ये निकल करके आ रहा था, अभी तक ये सोच रहे थे भाई जो अभी उच्च पद प्रभार की काउंसलिंग चल रही थी भाई वो निबट गई होगी, उसके बाद में जो अतिथि शिक्षक वाला मामला है वो भी निबट गया होगा, और अब अपने पास सेफली जो है वो आपके जो है ओनली अतिथि शिक्षक बचे होंगे जिनकी कार्रवाई शुरू की गई है। तो सब कुछ खत्म करने के बाद में ही शुरू की गई होगी। लेकिन यहाँ पर दूसरी काउंसलिंग भी शुरू कर दी गई है। किसकी? जो आपके नियमित शिक्षक हैं, अगर वो अपना पद स्थापना कहीं और लेना चाहते हैं या फिर उनका जो है माध्यमिक से माध्यमिक उच्च पद प्रभार दिया जा रहा है तो उसकी दूसरी काउंसलिंग शुरू कर दी गई है। तो ये एक तरह से नाइंसाफ़ी है अतिथि शिक्षक भर्ती को लेकर के। और अतिथि शिक्षकों को यहाँ पर डाउट भी हो रहा है कि वो अतिथि शिक्षक इस बार बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। आप लगातार दूसरी काउंसलिंग करवाने की क्या आवश्यकता थी, ठीक है ना। आप जो भी पद बचे थे उस पर अतिथि शिक्षकों को डायरेक्ट नियुक्ति देते और वो लोग अपना काम करते। अब ये दूसरा काउंसलिंग करवा करके अतिथि शिक्षकों का हक यहाँ पर मारा जा रहा है और अतिथि शिक्षक इससे इससे जो है बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हैं। अब क्या-क्या परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, साथ ही साथ में कौन सा ऐसा वर्ग है जिसको इस परेशानी का सामना करना पड़ता है, यहाँ पर पूरा संदर्भ दिया हुआ है। कौन-कौन से लेटर का यहाँ पर संदर्भ दिया गया, 29/9/2023 का संदर्भ दिया गया है, ठीक है। लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल का पत्र क्रमांक उच्च पद पर जो उच्च पद प्रभार को लेकर के जो पत्र जारी किया गया था उसका यहाँ पर जो है इन्होंने जो है वो दिया है, मतलब कि संदर्भ दिया है, ठीक है। 21/7/2024 वाले का संदर्भ दिया है और इन सब संदर्भ के आधार पर अब यहाँ पर क्या कह रहे हैं वो देख लेते हैं। उपरोक्त विषयांतर्गत आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के संदर्भित पत्र दिनांक 6/9/2024, जो छह नवंबर दो छह सितंबर 2024 यानी कि अभी कुछ दिन पहले जारी किया गया था, को आयोजित बैठक में दिए गए निर्देशों के परिपालन में माह जुलाई 2024 में उच्च पद प्रभार हेतु आयोजित विषयांकित काउंसलिंग में छूटे हुए शेष बचे हुए लोक सेवकों की वरिष्ठता क्रम से दिनांक 13/9/2024 को प्राथमिक शिक्षक से माध्यमिक शिक्षक के लिए उच्च पद प्रभार हेतु काउंसलिंग संलग्न कार्यक्रम सारणी जारी की जा रही है। उक्त काउंसलिंग हेतु आप तत्काल नियमानुसार कार्रवाई सुनिश्चित करें। ठीक है, तो अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पर जारी किया गया था भाई उच्च पद प्रभार चल रहा है किन लोगों का, तो माध्यमिक से जो है हायर में जाएंगे और प्राथमिक वाले माध्यमिक में जाएंगे। तो माध्यमिक से हायर वाली जो है वो वहाँ पर कंप्लीट कर दी गई थी और प्राथमिक से माध्यमिक वाली भी एक जो फर्स्ट काउंसलिंग थी वो कंप्लीट कर दी गई थी। लेकिन अब यहाँ पर दूसरी काउंसलिंग शुरू कर दी गई है और किसके लिए, तो जो प्राथमिक शिक्षक हैं, जो प्राथमिक शिक्षक हैं वो अब माध्यमिक के शिक्षक बनेंगे, यानी कि वर्ग तीन वाले जो शिक्षक हैं वो वर्ग दो में जा रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा जो नुकसान है वो वर्ग दो वालों को यहाँ पर होने वाला है। जो वर्ग दो के अतिथि शिक्षक हैं उनकी नौकरी यहाँ पर खतरे में पड़ सकती है, जो कार्य कर रहे हैं उनकी भी और जो वहाँ पर ज्वाइनिंग लेना चाह रहे हैं उनकी भी नौकरी यहाँ पर खतरे में पड़ जाएगी। और जिन लोगों ने ज्वाइनिंग में अपना पहला विद्यालय ऐसा विद्यालय चुना होगा जहाँ से ये प्राथमिक वाले यहाँ से ट्रांसफ़र होकर के वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर भी उनके लिए दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए आपकी जो अतिथि शिक्षक की डेट है वो डेट बाय डेट जो है बढ़ाई जा रही है। अब तेरह से बढ़ा करके पंद्रह कर दी है, क्यों कि तेरह तारीख तक ये दूसरी काउंसलिंग पूरी हो जाएगी और जो भी शिक्षक इधर उधर जाना चाह रहे होंगे वो अपने अपने स्कूलों में पहुंच जाएंगे। फिर से एक बार पोर्टल अपडेट होगा भैया, फिर से जो संख्याएं हैं अतिथि शिक्षकों की जो वैकेंसी है वो कम होगी क्योंकि ये लोग वहाँ पर अपना स्थान ले लेंगे, वहाँ से वैकेंसी कम होगी तो फिर से जो है नई वो लोग लिस्ट जारी करेंगे। ठीक है ना। अब फ़ायदा किसको होने वाला है, तो फ़ायदा यहाँ पर प्राथमिक विद्यालय वालों को होने वाला है, यानी वर्ग तीन वाले जितने भी अतिथि शिक्षक वर्ग तीन में नियुक्ति लेना चाहते हैं उनके लिए फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि वर्ग तीन से निकल करके शिक्षक सीधे वर्ग दो में जाएंगे। ठीक है, तो वर्ग तीन वालों को फ़ायदा है, वर्ग दो वालों को यहाँ पर नुकसान है। अब इसके साथ साथ में भाई वर्ग दो की जो नियमित शिक्षकों की वैकेंसी आने वाली है उस पर भी बहुत बुरा इफेक्ट यहाँ पर पड़ने वाला है। वैकेंसी लगातार कम होती चली जाएंगी क्योंकि अतिशय शिक्षकों ने वैकेंसी घेर ली, फिर ये ट्रांसफ़र वाले घेर लेंगे, तो बहुत ही मुश्किल से आठ आठ हज़ार वैकेंसी, आठ या दस हज़ार के आसपास ही वैकेंसी आएंगी, इससे ज़्यादा आने की उम्मीद अब नहीं की जा सकती है। ठीक है ना। और यहाँ पर पूरा सब कुछ दिया हुआ है, कैसे कैसे क्या क्या होने वाला है वो सब आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। तेरह नौ से विषयमान निर्धारित समय से जिला शिक्षा अधिकारी उक्त कार्यालय में उपस्थिति करवाएं, प्रतिभागियों की बैठक एवं पेयजल की व्यवस्था वगैरह ये सब करना है इनको। ठीक है ना। उसके बाद में देखिए यहाँ से देखिए विषयमान, एक मिनट, यदि शाला में विषयमान से पद रिक्त नहीं है तो उक्त शाला को आवंटित नहीं किया जाएगा। प्रदर्शित शालावार रिक्तियों में भौतिक रूप से संबंधित विषय का पद रिक्त होने पर ही काउंसलिंग की जाकर शाला आवंटन की कार्रवाई की जाएगी। जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा यह भी ध्यान रखा जाएगा। यानी अगर वहाँ पर वैकेंसी है तो वहाँ पर ट्रांसफर करिए, उच्च पद प्रभार दीजिए, अगर वैकेंसी नहीं है तो नहीं दीजिए। और एक और यहाँ पर इफेक्ट देखिए, यहाँ पर इन लोगों ने क्या बताया है, सीएम राइज विद्यालय में जो आपके अतिरिक्त शिक्षक हैं उनके लिए देखिए कि सीएम राइज वालों के लिए बड़ी परेशानी यहाँ पर पड़ सकती है, क्योंकि सीएम राइज विद्यालय में चयनित लोक से लोक सेवकों को सीएम राइज उत्कृष्ट विद्यालय में संबंधित विषय का प्राथमिक शिक्षक से माध्यमिक शिक्षक का पद रिक्त होने पर यथावत सीएम राइज में ही उच्च पद प्रभार दिया जाएगा। यानी कि जिस सीएम राइज में वो पढ़ा रहे हैं, अगर वहाँ पर वर्ग तीन में वो पढ़ा रहे हैं, वर्ग तीन में और वर्ग दो में पद खाली है, तो यहाँ पर उच्च पद प्रभार उसी विद्यालय में दे देंगे। ठीक है, तो उससे क्या होगा कि वर्ग दो वालों के जो पद है सीएम राइज में वो वहाँ पर भर, भर जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत उन लोगों को होने वाली है जिन लोगों ने अपनी फर्स्ट चॉइस फिलिंग, जिन अतिथियों ने अपनी first choice filling CM rise विद्यालय को रखा होगा, तो सीएम राइज में ये सबसे बड़ा काम चल चल रहा है कि प्राथमिक से माध्यमिक में स्थानांतरण हो जाएगा, जिससे कि वो सारे के सारे पद यहाँ पर भर जाएंगे और डायरेक्ट यहाँ पर उच्च पद प्रभार दिया जाएगा, ठीक है ना। ये यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है भाई, और आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो नीचे सब कुछ दिया है, आप जो है यहाँ पर पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। और ये भी बताया गया है प्राथमिक जिला संवर्ग के लोक सेवकों का यदि अंतरण जिला स्थानांतरण हुआ है तो नवीन जिले में कार्यभार दिनांक से वरिष्ठता का निर्धारण होगा, यानी कि जब से वो नए नए जिले में अपनी ज्वाइनिंग लेंगे तब उनका जो है कार्य निर्धारण होगा, यानी ट्रांसफ़र ले ट्रांसफ़र लेने के बाद जिस विद्यालय में उनकी ज्वाइनिंग की जाएगी वहाँ से उनकी कार्य निर्धारण वगैरह होगा। बाकी सब कुछ यहाँ पर डेट वगैरह सब कुछ दिया हुआ है, लेकिन हमारे लिए सबसे बड़ी परेशानी ये है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, साइन भी देख सकते हैं, अरविंद सिंह संयुक्त संचालनालय लोक शिक्षण इंदौर संभाग के लिए, ठीक है। तो हमारे लिए सबसे बड़ी परेशानी ये है कि अब ये अतिथि शिक्षक क्या करेंगे भाई। वर्ग दो वाले वर्ग दो वाले अतिथि शिक्षकों के लिए बहुत बड़ी मुसीबत यहाँ पर हो गई है कि जो भी विद्यालय उन्होंने सिलेक्ट किए हैं, अब प्रोफाइल तो लॉक कर दी गई है, वो चेंज तो कर कर नहीं सकते हैं। जिन लोगों ने प्रोफाइल लॉक कर ली है अब वो चेंज नहीं कर सकते हैं। और नीचे एक प्लेलिस्ट दी गई होगी भाई, अतिथि शिक्षक स्पेशल प्लेलिस्ट हमने बना रखी है मध्य प्रदेश जॉब करके, वहाँ पर आप जा कर के देख सकते हैं कि पॉइंट बाय पॉइंट हमने सारी जानकारी दी है भाई, कब कैसे आपको प्रोफाइल लॉक करनी है, कैसे आपका नवीन पंजीकरण करना है, कैसे आपको टेट के अंक ऐड करने हैं, तो एक अलग से प्लेलिस्ट ही बना रखी है, आप जा करके उसमें देख सकते हैं, ठीक है ना। तो वैसे जैसे कोई नई अपडेट मिलेगी तो वो भी हम आपको बताएंगे। फिलहाल इसका विरोध किया जा सकता है क्योंकि भाई ऐसे में क्या है कि वर्ग दो वालों के लिए परेशानी हो जाएगी, ठीक है। वर्ग तीन वालों के लिए फ़ायदा तो ज़रूर होगा, लेकिन वर्ग दो वालों के लिए यहाँ पर जो है परेशानी हो सकती है। और वर्ग तीन वालों का भी कोई भरोसा नहीं भाई, वहाँ पर भी कोई नियमित शिक्षक आ जाएगा ट्रांसफ़र लेकर के कहीं से। अभी ट्रांसफ़र का काम भी तो चल रहा है, मान लीजिए आप अपने विद्यालय में आना चाहते हैं तो आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं अपने आसपास के विद्यालय में, फिर चाहे वो आप प्राथमिक के शिक्षक हों या फिर आप वर्ग दो के शिक्षक हों, तो परेशानी तो सबके लिए है। अब यहाँ पर एक बार यही कहा जा सकता है भाई, एक बार तुम लोग सब कुछ कर लो, या तो पहले ट्रांसफ़र करवा लो या फिर आप अतिथि शिक्षकों को नौकरी दे दो, सारी काउंसलिंग कंप्लीट करवा लो, उसके बाद में अतिथि शिक्षक, और कम से कम अतिथि शिक्षक क्लियर तो हो जाएगा भैया। अभी तो क्लियरेंस ही नहीं चल रहा है, कहीं पर कोई भर दे रहा है अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस, वो वहाँ पर पढ़ाने जाएगा तो वहाँ पर पता चला कि वर्ग तीन से प्रमोट होकर के कोई जो नियमित शिक्षक है वर्ग दो में आ गया, उसकी नौकरी चली जाएगी, ठीक है ना। तो ये बहुत बड़ी यहाँ पर परेशानी दिख रही है। चलिए देखते हैं क्या होता है आगे, और सारी जानकारी हम आपको देते रहेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे Telegram चैनल की लिंक दी गई है, Telegram चैनल को भी आपको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर हम फ्री में आपके लिए स्टडी मटीरियल वगैरह प्रोवाइड कराते रहते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।